दोस्तों नमस्कार, मैं हूं जय और आप देख रहे हैं jays the news. एक तरफ sameer wankhede के ऊपर जहां पर महाराष्ट्र गवर्नमेंट की तरफ से कई बड़े पॉलिटिशियन, कई बड़े मंत्री जो हैं वो लगातार sameer wankhede के ऊपर आरोप लगा रहे हैं, अलग-अलग तरीके के इनके द्वारा एलिगेशंस लगाए जा रहे हैं। वहीं पर दूसरी तरफ bjp पार्टी की तरफ से कई बड़े पॉलिटिशियन जो हैं वो अब sameer wankhede के बचाव में उतर चुके हैं। सबसे पहले इसमें किरीट सोमैया के द्वारा sameer wankhede का बचाव किया गया। उनके द्वारा बोला गया कि एक ईमानदार व्यक्ति का इस तरह से शोषण किया जा रहा है, यानी कि एक ईमानदार ऑफिसर जो कि लगातार पिछले काफ़ी टाइम से कई ड्रग पेडलरों के ऊपर कार्रवाई कर रहा था, उसके, उसको दबाने की कोशिश की जा रही है। और अब जो है देवेंद्र फडणवीस जो कि महाराष्ट्र के एक सीएम रह चुके हैं और bjp के एक बड़े पॉलिटिशियन हैं, उन्होंने भी sameer wankhede को सपोर्ट किया है। उनके द्वारा भी सेम यही बात बोली गई है और साथ में उनके द्वारा बोला गया है कि किसी साथ में ही बोला गया है कि किसी भी एक ईमानदार ऑफिसर के फैमिली मैटर को, खासकर कि उसके बर्थ सर्टिफिकेट से लेकर उस मैरिज सर्टिफिकेट को इस तरह से पब्लिक के बीच में शेयर करना पूरी तरह से इलीगल है। ये बहुत ही गलत किया जा रहा है nawab malik के द्वारा। उन्होंने सीधा-सीधा nawab malik के ऊपर निशाना साधा और उनके द्वारा सीधा-सीधा सपोर्ट किया गया है वो भी sameer wankhede को। अब देखते हैं आने वाले टाइम पे क्या खुलासा होता है, लेकिन कहीं ना कहीं से आज भी sameer wankhede ने जो भी काम किया है पिछले काफ़ी टाइम से मुंबई में, उसको लेकर पब्लिक पूरी तरह से sameer wankhede के साथ में खड़ी है। आपका क्या ओपिनियन है इस पर? आप अपना ओपिनियन कमेंट बॉक्स में बताएं और वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें।